हेलो तो भाई लोग यार आज की इस वीडियो में हम लोग the American nightmare Cody Rhodes के बारे में बात करने वाले हैं कि क्या यार Cody Rhodes न्यू अपने यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियन बनने वाले हैं या फिर नहीं, या फिर यार Logan Paul बनने वाले हैं हमारे न्यू अनडिस्प्यूटेड डब्ल्यू चैंपियन और डबल चैंपियन। तो यार इन दोनों के बारे में बात करेंगे वीडियो में। अगर आप लोग चैनल पर नहीं तो भाई सब्सक्राइब कर लो, वीडियो को लाइक कर लो, मेक श्योर भाई वीडियो का एंड तक देखना। चलो बढ़ते हैं हम अपनी वीडियो की तरफ। तो भाई लोग यार सबसे पहले हम लोग बात करते हैं कि यार ये match winners take all match है या फिर नहीं, ये मैच चैंपियनशिप के लिए है भी या फिर नहीं है, कि एक normal match champion versus champion match है। तो यार ये हंड्रेड परसेंट मेरे हिसाब से और न्यूज़ के हिसाब से, रिपोर्ट्स के हिसाब से भाई एक विनर टेक ऑल मैच ही होने वाला है for all the golds, undisputed championship और यूनाइटेड स्टेट्स चैंपियनशिप। जो भी ये वाला मैच जीतेगा वो दोनों चैंपियनशिप लेके जाने वाला है। तो यार ये तो क्लियर हो गया कि ये मैच है तो टाइटल मैच ही और दोनों चैंपियनशिप के लिए वाला मैच होने वाला है। तो भाई लोग अगर हम विनर की बात करें तो भाई Logan Paul, Logan Paul को मैं hundred and ten percent choose करता, बट अगर उनके सामने Cody Rhodes नहीं होते और ये अनडिस्प्यूटेड चैंपियनशिप नहीं लगी होती तो। बट यार लोगन खुद यार खुद सोचो ना, Logan Paul ने अपने करियर में बारह मैच रेसल करे डब्ल्यू डब्ल्यू करियर में, और उसमें भाई ये इनका मतलब लिटरली दूसरा वर्ल्ड टाइटल मैच है। इतनी सक्सेस डब्ल्यू डब्ल्यू जिस हिसाब से Logan Paul को पुश करती है वो एक नेक्स्ट लेवल है भाई। बट यार एट the end हम लोगों को भी पता है और मेरे को भी पता है कि भाई Cody Rhodes ही ये वाला मैच जीतने वाले हैं। तो भाई Cody Rhodes double champion बनने वाले हैं, ये तो कंफर्म है। बाकी यार मैं मिलता हूँ एक और इंटरेस्टिंग वीडियो में। चैनल पे हो तो भाई सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को कर देना लाइक। बाकी भाई लोग यार आपको क्या लगता है वो कमेंट्स में बताओ। Bye bye.